साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है क्रोध के दो मिनट। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, एक युवक की शादी हो गई थी। शादी के दो सालों के बाद उस युवक ने प्रदेश जाकर व्यापार की इच्छा अपने पिता के सामने जाहिर की। तो पिता ने स्वीकृति दी। तो वो युवक अपनी पत्नी को, जिनके घर संतान का जन्म होने वाला था, उसे अपने माँ बाप के जिम्मे छोड़कर प्रदेश में चला गया व्यापार करने। परदेश में उस युवक ने, उस आदमी ने अपनी मेहनत से बहुत धन कमाया। सत्रह वर्ष उसके धन कमाने में बीत गए तो उसे संतुष्टि हुई और उसे वापस अपने घर पर लौटने की इच्छा हुई। उसने पत्नी को पत्र लिखकर आने की सूचना दी और वो जहाज में बैठ गया। उसे जहाज में एक व्यक्ति मिला जो दुखी मन से बैठा था। सेठ ने उसकी उदासी का कारण पूछा तो उसने बताया कि इस देश में ज्ञान की कोई कद्र नहीं है। मैं यहाँ अपने ज्ञान के सूत्र बेचने आया था पर कोई लेने को तैयार नहीं है। तो सेठ ने सोचा कि इस देश में तो मैंने बहुत धन कमाया है, ये तो मेरी कर्म भूमि है, मुझे इसका मान रखना चाहिए। तो सेठ ने उस व्यक्ति से ज्ञान के सूत्र खरीदने की इच्छा जताई। उस व्यक्ति ने कहा कि मेरे हर एक ज्ञान सूत्र की कीमत पाँच सौ स्वर्ण मुद्राएं हैं। सेठ को सौदा महंगा तो लग रहा था, लेकिन अपनी कर्म भूमि का मान रखने के लिए सेठ ने उसे पाँच सौ सोने की मुद्राएं दे दी। तो उस व्यक्ति ने ज्ञान का पहला सूत्र दिया कि कोई भी कार्य करने से पहले दो मिनट रुक कर सोच लेना। सेठ ने वो सूत्र अपनी किताब में लिख लिया। तो कई दिनों की यात्रा के बाद रात्रि के समय अपने नगर को वो सेठ पहुंचा। उसने सोचा कि इतने सालों के बाद घर लौटा हूँ, क्यों ना चुपके से बिना खबर दिए सीधा अपने पत्नी के पास पहुंचकर उसे आश्चर्य उपहार दूं। तो घर के द्वारपालों को मौन रहने का इशारा करके वो सीधा अपने कक्ष में गया। तो वहाँ का नज़ारा देखकर उसके पाँवों के नीचे की ज़मीन खिसक गई। पलंग पर उसकी पत्नी के पास एक युवक सोया हुआ था। तो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में वो सेठ सोचने लगा कि मैं परदेश में भी इसकी चिंता करते रहा और ये यहाँ किसी दूसरे पुरुष के साथ है, मैं इन दोनों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तो क्रोध में उसने तलवार निकाल ली। अब वो सेठ वार करने जा ही रहा था कि उतने में ही उसे पाँच सौ स्वर्ण मुद्राओं से प्राप्त ज्ञान सूत्र याद आया कि कोई भी कार्य करने से पहले दो मिनट सोच लेना। वो सोचने के लिए रुका, उसकी तलवार पीछे खींची उसने तो वो तलवार बर्तन से जा टकराई। बर्तन गिरा तो पत्नी की नींद खुल गई। जैसे ही उसकी नज़र पति पर पड़ी वो तो खुश हो गई और वो बोली, आपके बिना मेरा जीवन सूना सूना था, इंतज़ार में इतने वर्ष कैसे निकाले हैं ये मैं ही जानती हूँ।
सेठ तो पलंग पर सोए हुए पुरुष को देखकर कुपित था। पत्नी ने युवक को उठाने के लिए कहा, बेटा जाग, तेरे पिता आए हैं। युवक उठकर जैसे ही पिता को प्रणाम करने झुका, माथे की पगड़ी गिर गई, उसके लंबे बाल बिखर गए। सेठ की पत्नी ने कहा, स्वामी, ये आपकी बेटी है। पिता के बिना इसकी मान को कोई आँच ना आए, इसीलिए मैंने इसे बचपन से ही पुत्र के समान ही पालन पोषण किया और इसको संस्कार दिए हैं। ये सुनकर सेठ की आंखों से आंसू बह निकले। पत्नी और बेटी को गले लगाकर सेठ ने सोचा कि अगर मैंने उस ज्ञान सूत्र को नहीं अपनाया होता तो जल्दबाजी में मेरा तो कितना अनर्थ हो जाता, मेरे ही हाथों मेरा निर्दोष परिवार खत्म हो जाता। ज्ञान का ये सूत्र मुझे उस दिन तो बहुत महंगा लग रहा था, लेकिन ऐसे सूत्र के लिए तो 500 सोने की मुद्राएं भी बहुत कम हैं। ज्ञान अनमोल है। साध संगत जी, साखी का सार केवल इतना ही है कि जीवन के दो मिनट जो दुखों से बचाकर सुखों की बरसात कर सकते हैं, वो हैं क्रोध के दो मिनट। भागवत में भी यही संदेश दिया गया है। कहा गया है कि यदि तुम्हारे काम से किसी का अपकार होता है तो उस काम को एक दिन के लिए टाल दो, यदि उपकार होता है तो तुरंत कर डालो, ताकि कहीं उपकार का विचार ना बदल जाए। साध संगत जी, एक बहुत पुरानी कहानी है। एक स्त्री ने एक नेवला पाल रखा था जिसको वो बहुत प्यार करती थी। एक दिन वो अपने बच्चे को पालने में सुलाकर उसे नेवले की देख रेख में छोड़कर कुएं से पानी लेने गई। इसी बीच उनके कमरे में एक भयंकर सांप आ निकला। जैसे ही उसने बच्चे को डसना चाहा, वैसे ही नेवले ने सांप पर हमला कर दिया। दोनों में काफ़ी देर तक लड़ाई हुई और अंत में नेवले ने सांप को मार दिया और उसके कई टुकड़े कर डाले। इस लड़ाई में नेवला भी बुरी तरह घायल हो गया था। तो जब वो स्त्री पानी भरकर लौटी और उसने नेवले को जब लहूलुहान देखा तो उसने सोचा कि नेवले ने तो मेरे बच्चे को मार दिया है। क्रोध में आकर उसने नेवले पर भरा हुआ घड़ा पटक दिया, जिससे कि वो नेवला तत्काल मर गया। नेवले को मारकर जब वो कमरे में घुसी तो उसने बच्चे के पालने के पास सांप के टुकड़े देखे और अपने बच्चे को ठीक पाया। तब उसे अपनी भूल का एहसास हुआ, वो फूट फूट कर रो पड़ी। साध संगत जी, निश्चय ही क्रोध का आरंभ मूर्खता और अंत पश्चाताप के साथ हुआ करता है। क्रोध की अवस्था में मनुष्य का विवेक खत्म हो जाता है, मर जाता है। इसीलिए क्रोध आ जाने पर मनुष्य को रुक कर पहले उसके परिणामों पर विचार करना चाहिए और जो व्यक्ति विवेक के द्वारा क्रोध पर विजय प्राप्त कर लेते हैं वो मनुष्यों में उत्तम माने जाते हैं। साध संगत जी, बहुत प्राचीन बात है, किसी गांव में एक बुजुर्ग महात्मा रहते थे। दूर दूर से लोग शिक्षा ग्रहण करने के उद्देश्य से अपने बच्चों को उनके आश्रम में भेजते थे। एक दिन महात्मा जी के पास कमल नाम का एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति आया। गुरुजी, मुझे अपने चरणों में जगह दे दो, ऐसा वो कहने लगा। अब मेरी कोई कामना बाकी नहीं रही, मैं आश्रम में रहकर आपके आज्ञानुसार समाज को अभी तक प्राप्त किया हुआ ज्ञान वितरित करना चाहता हूँ। पारखी वृद्ध महात्मा ने एकदम समझ लिया कि ये व्यक्ति काबिल है, इसकी कामना सच्ची है।
और ये समाज के प्रति अपने दायित्व को निभाने के लिए तैयार है। तो कमल उनके चरणों में गिरकर प्रार्थना किए जा रहा था, गुरुजी मुझे अपने चरणों में स्थान दो। महात्मा ने कहा, पुत्र, आश्रम की परंपरा है, तुम स्नान करके पवित्र हो और भगवान के आगे संकल्प धारण करो कि अपना कर्तव्य तुम सही तरीके से निभाओगे। अतः इस कार्य के लिए तुम कल प्रातः स्नान करके आश्रम आ जाना। उसके जाते ही महात्मा जी ने साफ सफाई का काम करने वाली महिला को अपने पास बुलाकर कहा, कल सुबह ये नया शिक्षक आएगा। जैसे ही ये आश्रम के नज़दीक आए तुम इस प्रकार से झाड़ू लगाना कि इसके चेहरे पर धूल गिर जाए, लेकिन ये काम सावधानी से करना है, तुम्हें मार भी सकता है। वो महिला महात्मा जी का सम्मान करती थी, उसने महात्मा की आज्ञा को मान लिया। अति प्रसन्न मुद्रा में कमल नहा धोकर आश्रम आने लगा। जैसे ही वो नज़दीक पहुंचा, उस महिला ने तेजी से झाड़ू लगाना शुरू कर दिया। कमल के पूरे चेहरे पर धूल चली गई, उसे गुस्सा आ गया। पास पड़े पत्थर को उठाकर वो महिला को मारने के लिए दौड़ा। महिला पहले ही सावधान थी, वो भाग खड़ी हुई। उस अधेड़ के मुख में जो आया वो बकता चला गया। कमल वापस घर आया, दोबारा स्नान करके महात्मा के पास लौटा। महात्मा ने कहा, अभी तो तुम जानवरों के सामान लड़ने के लिए दौड़ते चिल्लाते हो, तुमसे अभी यहाँ शिक्षण काम नहीं होगा, तुम एक साल के बाद आना, तब तक जो काम करते हो वही करते रहो। कमल की इच्छा सच्ची थी, उसकी महात्मा में श्रद्धा भी सच्ची थी। एक साल पूरा होते ही वो फिर से महात्मा जी के सामने उपस्थित हुआ। महात्मा जी ने कहा, कल स्नान करके प्रातः आ जाना। कमल के जाते ही महात्मा जी ने सफाई कर्मचारी को बुलाकर कहा, ये फिर आ रहा है, इस बार मार्ग में झाड़ू इस तरह से लगाना कि धूल के साथ साथ उस पर झाड़ू की हल्की सी चोट भी लग जाए। डरना मत, वो तुम्हें मारेगा नहीं, कुछ भी बोले तो सुनते रहना। तो अगले दिन स्नान करके जैसे ही कमल द्वार तक पहुंचा, महिला झाड़ू लगाते हुए पहुंच गई। महिला ने आदेशानुसार जानबूझकर झाड़ू उस प्रकार से छुआ कि कमल के कपड़े भी गंदे हो गए। कमल को बहुत गुस्सा आया, पर झगड़ने की बात उसके मन में नहीं आई। वो केवल महिला को गालियां बक कर फिर से स्नान करने के लिए लौट गया। जब महात्मा जी के पास गया तो संत ने कहा, तुम्हारी काबिलियत में मुझे संदेह है, एक साल बाद आना। एक साल और बीता तो कमल महात्मा जी के पास आया तो महात्मा जी ने उसे पहले की तरह स्नान करके आने की आज्ञा दी। महात्मा जी ने उसके जाते ही महिला को कहा, इस बार सुबह जब ये आए तो तुम अपने कचरे की टोकरी इस पर पलट देना। साफ सफाई करने वाली औरत डर गई। उस औरत ने कहा, महात्मा जी ये तो बड़े कठोर स्वभाव का है, मैंने ऐसा किया तो इसे बहुत गुस्सा आएगा, ये मारपीट पर उतर जाएगा। महात्मा जी ने कहा, चिंता मत करना, वो कुछ नहीं कहेगा, तुम्हें भागने की ज़रूरत भी नहीं। सुबह जैसे ही कमल आश्रम पहुंचा, महिला ने अनजान बनकर पूरा कूड़ा कचरा उस पर उड़ेल दिया। पर ये क्या, इस बार ना तो कमल को गुस्सा आया, ना ही वो मारपीट के लिए दौड़ा। कमल ने कहा, माता आप मेरी गुरु हैं। कमल ने महिला के सामने अपना मस्तक झुकाकर कहा, आपने मुझ मूर्ख अभिमानी पर बड़ी कृपा की है। आपके सहयोग से मैंने अपने बड़प्पन के अहंकार और क्रोध रूपी शत्रु पर विजय पाई है।
वो दोबारा घर गया, स्नान करके आश्रम में आया तो इस बार महात्मा जी ने उसे गले से लगा लिया। बोले, बेटा, तुमने अपने क्रोध पर काबू पा लिया, अब तुम आश्रम में काम करने के सच्चे अधिकारी हो। साथ संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी नए विचारों के साथ। साथ संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार।